Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे ZERODHA में आप volume indicator का यूज कर सकते हैं और ये देख सकते हैं कि किस पर्टिकुलर डे में कितना जो volume उस पर्टिकुलर स्टॉक में आया है। तो आज हम ये बात करेंगे। तो सपोज ये टीसीएस का एक शेयर है, इसका मैं एक चार्ट खोल लेता हूँ। ये तीन डॉट पे आपको क्लिक करना है और तीन डॉट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे नीचे की तरफ आएंगे तो नीचे की तरफ आते ही ये चार्ट का ऑप्शन होगा, तो ये खुल जाएगा। इसको आप ऐसे करके पॉपअप कर लेंगे तो ये नई टैब में खुल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर क्या करना है, आप ये देख सकते हैं कि चार्ट आ गया है ये, और नीचे की तरफ जो है वो कुछ भी नहीं शो कर रहा है। यहाँ पर आप नीचे देखिएगा तो कुछ भी शो नहीं कर रहा है। अब हम क्या करेंगे, इंडिकेटर्स पे जाएंगे, इंडिकेटर्स पे क्लिक करके V O L U M E volume click करेंगे, टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ये जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक किया तो आपने भी देखा होगा कि नीचे जो है volume की जो बार्स हैं वो आ गई हैं। ठीक है, तो मैं आप थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं आपको। जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं, अभी लास्ट डे में यहाँ पर मैं कर्सर लेके गया तो यहाँ पर ऊपर की तरफ तो प्राइस दिख रहा है, ठीक है, ऊपर की तरफ प्राइस दिख रहा है, but at the same time जब आप नीचे की तरफ देखोगे तो नीचे में जो volume है टोटल वो लेफ्ट साइड टॉप पे आपको देखने को मिलेंगे। मतलब अगर आप देखेंगे तो ये देखिए, ये जो है ये volume आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, कि ये volume कितना है। मतलब जैसे जैसे मैं इसको मूव करूंगा आप देख सकते हैं कि इसके जो volume है वो बदल रहे हैं। मतलब ये जो चार्ट है मैंने सिंगल डे का लगाया है, मतलब डे का, डे के हिसाब से लगाया है। आप इसमें कोई भी टाइमर सेट कर सकते हैं, तो इससे आपको पता चलेगा किसी भी पर्टिकुलर डे में जो है वो कितने volume किसी पर्टिकुलर स्टॉक ने जनरेट किए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी हैवी volume आया है। ठीक है, तो ये आप देखेंगे ऊपर की तरफ तो 10.957 मिलियन volume थे, जो कि काफ़ी ज़्यादा है, और इससे पहले ये यहाँ पर कहीं हैवी volume आए थे। तो volume के बेस पे अगर आपको कभी ट्रेडिंग करनी हो तो आप कर सकते हैं। इसी हिसाब से आपको जो volume का indicator है वो ZERODHA में यूज़ करना है, बहुत अच्छा indicator है। ठीक है, इससे रिलेटेड अगर कोई भी आपका डाउट हो, do let me know in comment section. I would be really happy to clarify that doubt. Thanks for watching this video. Bye.